पत्र लेखा का जूट विराट से इस सच को चुपाने की कोशिश करेगी क्योंकि वो विनाय को नहीं खोना चाहती है और नहीं वो ये सच सामनी आने देना चाहती है इतने सालों से उसने अपनी परिवार याने अपनी खुशियां वापस से संजो ही है और वो पिल्कुल नहीं चाहते कि सई वापस इस घर में लोटकर आए इसलिए वो उस तस्वीर को जलाते नजर आएगी और विराट यहां पर वीनू उसे यह तस्वीर जलाते वे देख लेगा यह दोस्तों देखने को मिलने वाला है कि अब वीनू यहां पर पतर लेखा को रंगे हाथ पकड़ते नजर आएगा और वो काफी कुछ कह देता है कहते हैं कि यह सही तुम वापस इस दुनिया में लोटकर नहीं आ सकती हो और मेरे अपना घर कैसे बताया यह मैं अब बिल्कुल भी तूटने नहीं दूगी जिसके बाद नहीं यहां पर विनायक सब कुछ सुन लेता है और यहां पर पत्र लेखा पर भढ़कते नजर आएगा कि उसने उनकी तस्वीर क्यों जलाए वो उसकी दोस्त है और वो उसे कैम्प में मिली थी जिसके बाद देखने मिलता है कि वो पत्र लेखा पर बुरी तरह से यहां पर गुसा होते नजर आएगा और पुरे परिवार वालों को यह बता देता है कि सवी की फोटो उसने जलादी पत्र लेखा ने लेकिन पत्र लेखा यहां पर अब इस तमाशे को रोखने के लिए ट्रामा करते नजर आएगी तो वही दूसरी तरह विनायक पत्र लेखा से बुरी तरह से नाराज हो जाएगा कि उसने उनकी तश्वीर जला दी है तो दूसरी तरह देखने को मिलता है कि सवी बार बार यहां पर विनायक को मिस करते नजर आएगी और दूसरी तरव गुंडे भी उनके पीछे पर जाते हैं और जल्द ही वापस ही होगी यहाँ पर देखने को मिलेगा किस तरह से यहाँ पर सही अब यहाँ पर पहफेसला लेते नजर आएगी